नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों, लुसेंट यदि आपको याद है तो हम आपके लिए 50 क्वेश्चन लेकर आए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये सभी क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं इसमें आ चुके हैं और आगे भी आएंगे। इन क्वेश्चन को रट लेना, चाहे पटवारी की तैयारी कर रहे हो, सीटेट की तैयारी कर रहे हो, स्टेट लेवल के किसी एग्जाम की, एसएससी, सीजीएल, एमटीएस या फिर सीएचएसएल, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आपके राज्य में पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हो, एसआई का एग्जाम हो, सभी में ये क्वेश्चन आ चुके हैं और आगे भी आते रहेंगे। इतने शानदार क्वेश्चन है। करते हैं वीडियो को बिना देर किए स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, पहले प्रश्न में पूछा गया कि गुप्त साम्राज्य का संस्थापक इनमें से किसको माना जाता है। अच्छे से क्वेश्चन पढ़ के आंसर दीजिएगा, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, कई बच्चे गलत करके आते हैं। तो गुप्त साम्राज्य का संस्थापक आपने चारों ऑप्शन पढ़ लिए होंगे, चंद्रगुप्त द्वितीय, प्रथम, समुद्रगुप्त या फिर श्रीगुप्त। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। जिसने भी ऑप्शन नंबर डी दिया है श्रीगुप्त बिल्कुल सही आंसर है, गुप्त साम्राज्य के संस्थापक। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने 1979 में भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की जगह ली थी? तो मोरारजी देसाई पीएम थे, उसके बाद जगह ली गई थी। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, जगजीवन राम जी, चंद्रशेखर, चरण सिंह या देवीलाल जी। तो राइट आंसर है चरण सिंह जी ने। ऑप्शन नंबर सी चरण सिंह जी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट डैश की एक इकाई है, विभवांतर, विद्युत धारा, शक्ति या ऊर्जा। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो ये इकाई है आपकी, राइट आंसर हो जाएगा, ये इकाई है ऊर्जा की इकाई। ऑप्शन नंबर डी ऊर्जा की इकाई है electron volt. Option number D ऊर्जा राइट आंसर है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया कि भारत के राष्ट्रपति की तुलना निम्नलिखित में से किससे करना सर्वाधिक उचित होगा। भारत के राष्ट्रपति की बात हो रही है, तो भारत के राष्ट्रपति की तुलना यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से ब्रिटेन के सम्राट, जो ब्रिटेन के सम्राट रहते हैं उनको जो शक्तियां प्राप्त होती हैं उस हिसाब से भारत के राष्ट्रपति को ट्रीट किया जाता है, वैसे ही तुलना कर सकते हैं आप लगभग लगभग। ऑप्शन नंबर यहां पर सी ब्रिटेन के सम्राट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किस रसायनज्ञ ने किया था, केमिस्ट ने, कौन था वो? तो जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन जो किया गया था, ये यहां पर आपको ऑप्शन दिया है बर्जीलियस सबसे पहले ऑप्शन में, तो राइट आंसर भी यही है वर्जीलियस। इन्होंने जीवन शक्ति, ये वर्ड याद रखना, जीवन शक्ति का सिद्धांत याद रहेगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना, आपको एग्जाम में कई बार पूछा चुका है और आगे भी आता रहेगा। गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला सबसे पहला शासक पड़ा, अ, बना? तो सबसे पहले सुल्तान की उपाधि जो धारण की थी, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से राइट आंसर हो जाएगा महमूद गजनबी ने। Option number B Mahmud Ghaznavi ने सबसे पहले सुल्तान की उपाधि धारण की थी। Option number B Mahmud Ghaznavi right answer है।
जीव विज्ञान बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीव विज्ञान या बायोलॉजी ये जो शब्द है सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया था आपका लेमार्क और ट्रेवीरेनस के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा, लेमार्क और Treviranus. Option number D right answer. जीव विज्ञान का सबसे पहला प्रयोग याद रख, शब्द का उपयोग, ये बिल्कुल मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, इसको स्टार जरूर लगा लेना जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं। निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? तो कंप्यूटर का पितामह यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, Charles Babbage, option number B, Charles Babbage को कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। यहां पर आपका option number B Charles Babbage right answer, computer के पितामह। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? हाइड्रोजन की बात हो रही है, ऑप्शन आप पढ़ लीजिए, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन स्टार लगा लेना। तो हाइड्रोजन की खोज की थी कैवेंडिश ने, ऑप्शन नंबर बी, कैवेंडिश के द्वारा हाइड्रोजन खोजा गया था, खोज की गई थी। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो कोई भी वस्तु हो उसको गर्म करेंगे तो जो उसके अणु हैं उसमें प्रभाव पड़ेगा कि उनकी चाल बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर ए, वस्तुओं को गर्म करने पर उनके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर यहां पर ए प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। गुप्त किसके सामंत थे? गुप्त जो थे वो किसके सामंत थे? मौर्यों के, कुषाणों के या सातवाहन के? तो गुप्त जो थे ये आपके कुषाणों के सामंत थे। ऑप्शन नंबर बी कुषाणों के सामंत थे गुप्त। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसमें गर्म कम सघन पदार्थ ऊपर की ओर उठते हैं और ठंडे अधिक सघन पदार्थों द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाता है उनको? तो गर्म पदार्थ ऊपर की ओर और ठंडे पदार्थ फिर क्या है जो ऊपर से होते हैं वो नीचे आ जाते हैं, प्रतिस्थापित कर दिया जाता है। ये संवहन, संवहन की प्रक्रिया होती है। ऑप्शन नंबर ए संवहन राइट आंसर है प्रश्न के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? भारत के अंदर कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विरोधी दल का नेता या भारत सरकार का मुख्य सचिव। तो कार्यपालिका का अध्यक्ष, ये वर्ड याद रखो, कार्यपालिका का अध्यक्ष। तो कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है राष्ट्रपति। और तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है, ये कमेंट करके बताओगे आप। भारत में तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से क्या सही आंसर हो जाएगा? तीनों सेनाओं का प्रमुख भारत में कौन होता है? राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री? में आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, एक सही है, कमेंट करके बताना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारतीय योजना आयोग की स्थापना निम्न में से किस वर्ष में हुई थी? तो भारतीय योजना आयोग जो था ये आपका यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा 1950 में भारतीय योजना आयोग बना था। ऑप्शन नंबर सी 1950 में भारतीय योजना आयोग गठन हुआ था, बना था।
प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा था? तो प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया सबसे पहला कार्बनिक यौगिक, ये आपका जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा यूरिया था। ऑप्शन नंबर सी यूरिया प्रयोगशाला में संश्लेषित सबसे पहला कार्बनिक यौगिक था, राइट आंसर है। महमूद गजनवी के सभी आक्रमणों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? तो महमूद गजनवी के 1000 ईस्वी से 1026 ईस्वी के बीच आक्रमण किया था और सबसे जो महत्वपूर्ण आक्रमण था उसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करके इसको लूट लिया था। ऑप्शन नंबर सी, सोमनाथ मंदिर को पर आक्रमण करके महमूद गजनवी ने उसको लूट लिया था। ये सबसे जो है महत्वपूर्ण आक्रमण माना जाता है, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों क्वेश्चन देख रहे होंगे आप, कितने शानदार क्वेश्चन है। ये सभी क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकते हैं, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है और इन सब की टोटल दस हजार क्वेश्चन हमने छांटे हैं, उनकी पीडीएफ तैयार कर ली गई है और ये पीडीएफ आप सभी को व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। ठीक है, दस हजार mcq रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो मैं पढ़ा रहा हूं इसी टाइप के क्वेश्चन तीस तीस सालों से बार बार पूछे गए क्वेश्चन है ये। और ये पीडीएफ तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहे हैं तो आप सभी को ये पीडीएफ नाइन्टी नाइन निन्यानवे रुपये में दी जा रही है। आप में से जो भी लेना चाहता है दस हजार क्वेश्चन एक साथ जो मैं पढ़ा रहा हूँ, ये पूरे दस हजार क्वेश्चन एक साथ जिसको भी चाहिए हो तो हमें नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क करके फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से पेमेंट करके ये पूरे दस हजार क्वेश्चन ले सकते हैं। ठीक है, व्हाट्सएप पर आप, ये नीचे वाला नंबर है, ये व्हाट्सएप पर भी है, व्हाट्सएप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं या फिर कॉल कर लीजिएगा। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा। बहुत शानदार क्वेश्चन रहेंगे, आपके हर एग्जाम में एक काम में आएंगे, तो जरूर इसको देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन है, जीव विज्ञान के जनक के नाम से कौन जाना जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को। ऑप्शन नंबर ए, अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है, राइट आंसर है। कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका रहा इनमें से? तो कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान जो है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं वॉन न्यूमान का, option number D von Neumann का सर्वाधिक योगदान रहा कंप्यूटर के विकास में। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से आवारा तत्व कहा जाता है हाइड्रोजन को। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से जो हाइड्रोजन है इसको आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है, आवारा तत्व कहा जाता है। याद रखिएगा, मोस्ट आईएमपी ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया आपसे कि किस वस्तु, किसी वस्तु का ताप किसका सूचक होता है? तो कोई भी यदि वस्तु है जो उसका तापमान होगा वो आपका सूचक, यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, एक सेकेंड, ये क्वेश्चन नहीं था, ये तो हो चुका है।
हाँ जी, तो ये क्वेश्चन था। तो किसी भी वस्तु का तापमान जो है ये उसके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का सूचक होता है। किसका होता है? अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का सूचक होता है किसी भी वस्तु का तापमान। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछ चुके हैं, आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखो, गुप्त वंश ने किस अवधि में शासन किया था? गुप्त वंश ने इनमें से कौन सी अवधि में शासन किया था? जो ऑप्शन दिए गए हैं, स्टार लगा लो ये क्वेश्चन को। तो गुप्त वंश का शासन 319 से लेकर 500 ईस्वी तक था। गुप्त वंश का जो शासन था 319 से लेकर 500 ईस्वी तक था। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया निम्न में से किसकी विमा रैखिक संवेग की विमा के समान होती है? रैखिक संवेग की विमा के समान होती है। तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा आवेग की विमा और रैखिक संवेग की विमा, ये समान होती है। ऑप्शन नंबर सी आवेग की विमा और रैखिक संवेग की विमा समान होती है। अगला क्वेश्चन है, संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है किसमें? तो जो संघ की कार्यपालिका शक्ति होती है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राष्ट्रपति में निहित होती है। संघ की कार्यपालिका शक्ति ये राष्ट्रपति में निहित होती है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने विधायिका में संघीय सुविधाओं एवं प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की और केंद्र तथा प्रांतों के बीच विधायी शक्तियों के विवरण का भी प्रावधान दिया? तो याद रखना आपका भारत, भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन नंबर यहां पर सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 के बारे में ये जिक्र हो रहा है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? तो महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य जो था कि मध्य एशिया जो था ना, उसमें एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना था। उसको मध्य एशिया में उसको बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित करना था और उसके लिए उसको धन प्राप्त करना था, ये जो है उसका उद्देश्य था। अगला क्वेश्चन, जंतु विज्ञान या जूलॉजी के जनक कौन कहे जाते हैं? तो जंतु विज्ञान या जूलॉजी जो है उसके जनक अरस्तु को कहा जाता है। यहां पर ऑप्शन नंबर सी अरस्तु को जंतु विज्ञान या जूलॉजी का जनक कहा जाता है। Option number C right answer है। अंकीय कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो अंकीय कंप्यूटर का जो ब्लूप्रिंट बना था चार्ल्स बेबेज को माना जाता है कि इनका सर्वाधिक योगदान था उसके विकास में। Option number B Charles Babbage right answer है। कौन सा तत्व ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध है? तो ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध तत्व जो है वो आपका हाइड्रोजन तत्व है। ऑप्शन नंबर बी हाइड्रोजन ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध तत्व है।
महरौली का जंग रहित लोह स्तंभ किसने स्थापित किया था? तो महरौली का जंग रहित लोह स्तंभ जो है गुप्त साम्राज्य के समय का ये स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए गुप्तों ने इसको स्थापित किया था। ऑप्शन नंबर ए गुप्त साम्राज्य राइट आंसर है। एक तरंग के लिए आवर्तकाल द्वारा विभाजित तरंग के बराबर होती है। तो एक तरंग के लिए जो है आवर्तकाल तरंग वेग द्वारा विभाजित तरंग दैर्ध्य के बराबर होती है। तरंग वेग के द्वारा विभाजित तरंग दैर्ध्य के बराबर होती है। Option number C. भारत का राष्ट्रपति के बारे में कौन सा वाक्य सत्य है? तो जो भारत का राष्ट्रपति है ये राज्य का प्रधान है। ऑप्शन नंबर ए भारत का राष्ट्रपति राज्य का प्रधान होता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लिखित है कि भारत एक उप, भारत का एक उपराष्ट्रपति भी होगा? तो भारत का उपराष्ट्रपति होगा, ये लिखा हुआ है अनुच्छेद तिरसठ में। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद तिरसठ में लिखा है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। प्रकृति में सबसे अधिक, प्रकृति होना चाहिए, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में <clears throat> पाए जाने वाला जो कार्बनिक यौगिक है ये आपका सेलुलोज है। ऑप्शन नंबर डी सेलुलोज प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। महमूद गजनवी के <clears throat> भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अल बरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की स्थापना की थी? तो अल बरूनी के द्वारा लिखा गया था आपका किताब उल हिंद। ऑप्शन नंबर बी किताब उल हिंद, ये अल बरूनी की कृति है, अल बरूनी के द्वारा इसको लिखा गया था। राइट आंसर हो जाएगा। वनस्पति शास्त्र का जनक कौन कहलाता है? तो जो वनस्पति शास्त्र है उसका जो जनक है वो कहा जाता है थियोफ्रेटस को या थियोफ्रेट्स। ऑप्शन नंबर यहां पर ए थियोफ्रेटस या फिर थियोफ्रेट्स बिल्कुल राइट आंसर है। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? तो सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी 1946 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए 1946 ईस्वी में सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज की गई थी। सामान्यतः निम्न में से किसे भविष्य का ईंधन कहा जाता है? तो भविष्य के ईंधन के नाम से जाना जाता है हाइड्रोजन को। ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। किसी वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ है कि वस्तु की क्या बढ़ गई है? तो यदि वस्तु के टेम्परेचर में वृद्धि है, वृद्धि हुई है तो उसकी ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है, इसका मतलब ये होता है। ऑप्शन नंबर डी ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है, इसका मतलब है। निम्न में से किनके सिक्के संगीत के प्रति उनका प्रेम दर्शाते हैं? तो संगीत के प्रति गुप्तों के सिक्के उनका प्रेम दर्शाते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी गुप्त साम्राज्य राइट आंसर है। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन कि स्थैतिक चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में वक्र क्रमणीय रेखा के कई घटकों में विभाजन के प्रभाव को क्या कहा जाता है? तो यदि चुंबकीय स्थैतिक क्षेत्र बना हो, चुंबक का स्थैतिक क्षेत्र बना हो और वक्र क्रमणीय रेखा के कई घटकों में विभाजन हो तो इसको जीमान प्रभाव कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए जीमान इफेक्ट या जीमान प्रभाव राइट आंसर है। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, आपको कमेंट करके बताना है कि भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? मैंने आपसे इससे पहले भी पूछा ये क्वेश्चन और आखिरी में भी पूछ रहा हूं, कमेंट करके बताना कि प्रथम नागरिक कौन होता है। भारतीय संविधान के अनुसार प्रथम नागरिक कौन होता है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।